नमस्कर दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मरोक्स के यूट्वब एजिवेस्टे चैनल में तो आज हम सिखने वाले है लेमोटरीजिन मेडिसिन के बारे में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक उसके बाएं के कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडिशन को लेमोट रिजिन जो वो treat करता है जानेंगे उसका side effects के बारे में उसके dose क्या है and warning and contraindications की details study करेंगे तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि tablet का type कौन सा है तो यह dispersival type के tablet है और dispersival type के tablet में एक instruction यह रही थे कि जब भी आप यह tablet को use करते है तो उसको लेने से पहले उसको पानी में डाला जाता है और उसको dissolve किया जाता है और dissolve करने से यह tablet अच्छे से पानी में गुल जाती है और फिर जो solution तयार होता है वो patient को जो देना होता है तो pharmacist की यहाँ पे एक खास responsibility रहती है यह dispersival tablets के लिए कि यह अच्छे से एक advice देनी होती है कि जब भी कोई patient यह dispersible tablet लेता है तो उसको directly ना खाए उसको पहले पानी में डाले और उसका solution के बनाने के बाद ही उसको जो वो लेनी चाहिए तो यह tablet के बार में और ज़्यदा हम जाने तो इसको bipolar disorder में use की जाती है मतलब कि एक मांसिक बीमारे के जिसके अंदर आपके mood swings होते हैं कि अचानक से काफी positive mood होता अचानक से काफी negative mood हो जाता है तो ऐसे जो mood swings के जो problem है कि जिसके अंदर patient का एक depressions के भी symptoms कई बार देखने को मिल जाते है तो ऐसे conditions को treat करने के लिए भी lamot resin जो यूज की जाती है उसके अलावा जो मिर्गी के दौरे पढ़ते है कि जो epilepsy हम कहते है कि अचानक से patient जो बेहूस हो जाता है या फिर सरीर में काफी कमपन देखने को मिलती है तो ऐसे conditions को भी lamot resin ट्रीट करते है फिर जो neuropathic pain जो कहते हैं कि सरीर में कमपन जैसा रहना numbness जैसा होना या फिर neurons में जो आपको दर्ध होते हैं तो यह सभी conditions को यह medication जो वो treat करती है तो उसके details study करते हैं आज के lecture में और जानते हैं कि कैसे यह medication अपना काम करता है उसके side effects का develop हो सकते हैं उसका dose वगेरा क्या है तो ऐसे ही समझे कि आपको सीखना है तो medicine course में आप सीख सकते हैं pharma rocks के अब उपर कि जैसे लैमोट रिजिन के बारे हम सीखेंगे ऐसे बहुत सारी दवायों के बारे में सीखे pharma rocks के अब उपर medicine course में तो यह course को जोइन करने के लिए हमें whatsapp कर सकते है 90163120202 या फिर हमारी एप को डाउनलोड करें तो आप जानते हैं लैमोट रिजिन के बारे में तो यह ऐसे glass का medication है कि जिसको हम anti-epileptic drugs कहते हैं और यह medication जो epilepsy को treat करने के लिए use की जाती है epilepsy में लबकि जो patient को मेरगी के दौरे पड़ते हैं अचारक से वो बहोस आ जाता है सरीर में कमपन देखने को मिलती है कि जिसको हम seizure भी कहते हैं तो यह सेभी conditions को यह medications treat करते हैं और साथ उसाथ जो नरूपेन के conditions को भी लिएमोट रिजिन जो वो treat करता है उसको treat करने के लिए यह medication जो है वो use की जाती है तो अब समझते है bipolar disorder के बारे में तो उसके अंदर इसका role क्या है तो bipolar disorder के जो symptoms होते हैं उसको treat करने के लिए यह medication यूज की जाती है जैसे कि यह एक मानसिक विमारी है अचानक से patient के जो moods जो में swings होते है मलकि mood में बदलाओ जो वो देखने को मिलता है फिर रोगी की जो मनोद इसा वो दो विपरी तवस्ता में बदलती रहती है दो विपरी तवस्ता मतलब कि अचानक से काफी positive mood या फिर अचानक से काफी negative mood हो जाता है मतलब कि bipolar disorder देखने को मिलता है कि अचानक से काफी happiness है तो अचानक से काफी sadness में जला जाता है patient तो ये conditions को भी ये medication जो हो treat करती है फिर उसके label के बार में हम सीखे तो lameter dt50 यहाँ पे एक उसका marketed formulation के हम यहाँ पे study कर रहे है तो उसमें आप देखो कि जो strength है वो 50 mg की है फिर lamote resin के dispersible type के tablet है फिर यहाँ पे directions देखनी जरूरी है कि जब भी उसको retail में बेचा जाते तो prescription के साथ ही बेचा जाता है torrent pharmaceutical उसके जो ही वो manufacture है light से उसको protect करना होता है moisture से protect करना होता है storage जब करो तो temperature जो वो 30 degree से ज़्यादा जो वो नहीं बढ़ना चाहिए और दूसरे condition हम देखे तो यहाँ पे उसका आलो-ालो packing है और जो packing के उपर भी proper हम देखे तो detail में सब instructions जब आपको देखने को मिल जाते company का brand name में salt content क्या है Rx मनले के prescription based यह medication है c-dolage के अंदर यह include होता है तो अब उसके mechanism हम देखे तो यह medication काम कैसे करती है तो lamode reason क्या करती है जो sodium channels होते है voltage gutted उसको जो वो block कर देता है और उनको block करके अपनी pharmacological action देता है फिर उसके dose के बारे में हम समझे तो dose रहता है सबसे पहले जो सरुवात का dose होता है वो 50 mg रहता है per day मलग कि यह 50 mg की यह जो tablet है वो दिन में patient एक बार जो वो use करता है और जरुरत पढ़ने पर उसका dose जो वो increase किया जाता है और dose जो वो खास कर 300 mg पर day जितना भी increase किया जा सकता है पर वो divided dose में रहता है लाइक समझो कि आपने 200 mg dose जो fix किया है per day के लिए कुछ दिनों के बाद तो 50 mg का यह जो tablet दिन में patient 4 बार लेगा पर हर एक dose के बीच में at least 6 गंटे का time interval होना चाहिए फिर मान लो 150 mg आपको देना है तो हर एक tablet के बीच में at least 8 गंटे का time interval होना चाहिए तो ये खास आपको dose अच्छे से ध्यान रखना होता है side effects हम से देखे तो कुछ लोगों को allergic reactions हो जाती है skin के ओपर अचानक से rashes देखने को मिलते है फिर headache मान लोग के सीरदर जैसा कुछ लोग feel करते है nausea vomiting जैसा feel करते है फिर dryness in mouth मैं लोग के गला सूख रहा है saliva कम होई है आपके mouth के अंदर ऐसा कुछ लोग feel कर रहा है फिर insomnia मैं लोग के सोने में दिक्कत आना जैसे याँ पर आप देख रहे के गड़ी में 2 बच कर 15 मिनिट हुई है जो diagram के अगोड इंटो फिर भी ये patient जो उसको नींद नहीं आ रही है तो ये एक side effect हो सकती है लामोट रिजिन की या फिर उससे विपरीत होता है कुछ लोगों को जैसे कि उनको sleepiness जैसा फिल होता है नींद आती रहती है या फिर dizziness जैसा वो feel करते है back pain जैसा feel होता है कुछ लोगों को पेट में दर्द जैसा होना vision blur हो जाना या फिर double vision जैसा feel करते है impaired coordination मलकि आपका coordination bigger सकता है समझे कि आप चल रहा है या फिर कोई activity कर रहा है तूस वक्त आपका coordination जो हो खराब हो सकता है फिर nozzle congestion जैसा कुछ लोग feel करते हैं मतलब कि उसके करण नाग जो हो बंद हो जाना ऐसे complications कुछ लोगों को देखने को मिलते हैं warnings के हम बात करें तो allergic reactions उसके warning है कि अगर कोई patient इसको खाता है और अचानक से body के उपर सूजन देखने को मिलती है फिर skin के उपर rashes development होना सुरू हो जाते है फिर ऐसा होता है कि सूजन पूरे body प्या जाती है अचानक से कि चैरे पर सूजन देखने को मिल रही है lips के उपर सूजन देखने को मिल रही है आखों के उपर सूजन देखने को मिल रही है तो ऐसे conditions में ये medication को लेना तुरंद बंद कर देना चाहिए और आपके doctor या फिर pharmacist को inform करना चाहिए Contraindications देखे कि कोई लोगों को ये lamot reason नहीं खानी है तो सबसे पहले meningitis के जो patient के जिनका meningitis जो कोई infections के कारण नहीं हुआ है ऐसे लोगों को ये medication नहीं खानी है Second, जिनके सरीर के अंदर blood cell के count कम है मतलब कि उनके अंदर RBC कम है या फिर WBC कम है या फिर platelets कम है उन लोगों को ये medications नहीं खानी है फिर kidneys के patient है, liver के patient है या फिर जिनको heart related कोई भी विमारी है मतलब कि heart में कोई blockage है या फिर heart को oxygen supply बहुत ही कम हो रहा है मतलब कि cardiovascular system related कोई भी विमारी है तो वो लोग भी ये medication को use ना करें तो ऐसे सीख सकते हैं डिटेल में आप medicine course में किसी भी दवाई के बारे में जैसे आज या आप हम लैमोट रिजन के बारे में सीखें तो बहुत सारी दवाईयों के बारे में सीखें medicine course में तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते है 9016312020 पर या फिर हमारी app को download करें Good luck and all the best